तो हलो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ sleeping barbers problem for process synchronization के बारे में और इस problem को समझने के लिए barber को आप CPU और customer को process or job मानगी चलेगा इस problem के तीन cases होते हैं और वो case में से पहला case है कि जब कोई भी customer यानि कोई भी process available नहीं है तो जो CP होता है यानि जो barber है वो sleep mode में चला जाता है now over to case 2, case 2 में हम बात करेंगे जब कोई barber किसी का haircut कर रहा है यानि कोई process अभी running में है तो other processes जो है वो waiting में चली आती है यानि other customers जो है waiting में चली आते हैं और जब सारे waiting slots full हो जाते हैं कोई भी space second नहीं है तब जो customer है वो चला जाता है exit कर जाता है without taking a haircut यानि कोई भी process को complete कोने से पहले ही चला गया प्रूप प्रूप जो जाते हैं या जाते हैं